तो हेलो गाइज मैं हूँ रोही तराय और आपने निउस में देखा होगा कि तुर्की में प्राक्तिक गैस का भंडार मिला है तो आज इस पर ही बात करेंगे तो इस निउस पर बात करने से पहले समझ लेते हैं कि क्या होता है प्राक्तिक गैस या नैचरल गैस तो साइंस के अनुसार करोडों साल पहले आये बड़े भुकम के कारण कई जीव और पेड़ पौदे धर्ती में धस गए थे और उनी पेड़ और जीव के कई साल से सडने और गलने से धर्ती की नीचे तेल और गैस बन गए और हर देश में जीव लॉजिस्ट यानी भूव वज्यानिकों की टीम होती है जो जगर जगर पे चेक करती है कि कहां पे धर्ती के अंदर तेल और गैस अविलेबल है और वो टेकनोलोजी के मदद से ये भी पता लगा लेते हैं कि कहां पे तेल या गैस है और कितनी मातरा में अविलेबल है और इस पूरे प्रोसेस में काफी वक्त और पैसा लगता है इसलिए काफी सालों की रिसर्च के बाद जब जियोलॉजिस्ट को पूरी तरीके से यकीन हो जाता है जमीन के नीचे गैस और ओल अविलेबल होने की तब ही वहाँ खुदाई स्टार्ट की जाती है तो अब बात करते हैं तुरकी में मिले प्राक्ती गैस के भंडार के बारे में ये देखिए ये है मैब और यहां है तुरकी और ये है ब्लैक सी और ये ब्लैक सी डिवाइडेड है इतना पार्ट आ जाता है तुरकी के पास फिर इतना है बल्गेरिया का इतना पार्ट है रोमीनिया का इतना पार्ट है युक्रेन का और ये है रसिया का पार्ट और इतना ज प्राक्ति गैस का भंडार यहां मिला है जो की पूरा का पूरा तुरकी के हिस्से में ही है इसलिए इस पर तुरकी का ही अधिकार और तुर्की का फतीर ड्रिलिंग शिप पिछले कई महिनें उसे इस काम में लगा था तुर्की के प्रेजिडेंट एड़गॉन में बोला है कि तुर्की के इतिहास की सबसे बड़ी नैचुरल गैस की खोज है और सही माइने में ये तुर्की के लिए बहुत बड़ी खोज है क्योंकि ऐसा बोला जा रहा है कि यहां पर लगबक 300 बिलियन क्यूबिक मैट्रिक गैस अविलेबल है अब ये गैस कितना है इसका अंदाजा आप ऐसे लगा सकते हो हमारा भारत 130 करोड की आबादी वाला देश है तो हमने 2017-18 में लगबक 20 मिलियन क्यूबिक मीटर की गैस इंपोर्ट किया था तो तुर्की को इतना गैस मिल गय है नैचरल गैस का तो वहां एक साल में 40 बिलियन क्यूबिक मैट्रिक नैचरल गैस यूज होता है इसके हिसाब से भी 7-8 साल तुर्की को और कहीं से कोई नैचरल गैस इंपोर्ट करने की जरूत नहीं पड़ेगी और तुर्की के प्रेजिडेंट एड़गान का बोलना है क कि यह गैस तुर्की के लोगों के यूज में लाने में 2023 तक का समय लगेगा तो अभी भी तीन साल तक तुर्की इंपोर्ट करता रहेगा नैचरल गैस रशिया और अजरबाइजान के लिए बैड निउस है क्योंकि अब आने वाले 7-8 साल तक तुर्की उनके यहां से उतनी मातरा में नैचरल गैस नहीं इंपोर्ट करेगा जितनी पहला किया करता था और तुर्की अब अपने ब्लैक सी के बाकी हिस्से में सर्च बढ़ा देगा नैचरल गैस की खोज में क्योंकि जब से तुर्की आजाद हुआ है तब से उस ने ज्यादा ध्यान नहीं दिया था नैचरल गैस के रिसर्च पे लेकिन अब इतनी बड़ी मातरा में नैचरल गैस पाया जाने पे अब वह और भी बाकी जगों पे जो है ब्लैक सी के खोज बढ़ा देगा तो आपको यह टॉपिक पूरा समझ में आ गया होगा तो अभी के लिए आप से लेता हूं विदा धन बड़ाद